Today topic is reproduction. पहले हम इसको Hindi में जानेंगे reproduction है क्या। वो प्रोसेस जिसमें organism अपने वंश को जन्म देता है उसको reproduction कहते हैं। It is a biological process in which an organism give rise to young ones similar to itself. अपनी ही तरह अपने वंश को जन्म देने के प्रोसेस को reproduction कहते हैं। ऑफस्प्रिंग भी कह सकते हैं हम इनको। Reproduction is essential for survival of the earth species on this earth. Reproduction बहुत ज़रूरी है अर्थ पर एक जनरेशन के बाद दूसरी जनरेशन आने के लिए। हमारे काफ़ी लाइफ प्रोसेस होते हैं, न्यूट्रिशन, रेस्पिरेशन, एक्सक्रीटेशन, जो हमें जीने के लिए ज़रूरी है। Reproduction हमारे जीने के लिए ज़रूरी नहीं है, ये इसलिए ज़रूरी है जो अर्थ पर एक जनरेशन के बाद दूसरी जनरेशन आ सके। It ensure the continuity of the species generation after generation. Reproduction process की ही वजह से अर्थ पर एक जनरेशन के बाद दूसरी जनरेशन आती है। एक बार फिर, it is a biological process in which an organism give rise to young ones similar to itself. जीव जब अपना वंश देता है, न्यू क्रिएट करता है, उसको reproduction कहते हैं। Reproduction is divided into two parts, asexual reproduction and sexual reproduction. अब हम पहले पढ़ते हैं Asexual reproduction क्या होता है। तो पहले सुन लो, Asexual reproduction होता है जिसमें सिंगल पेरेंट्स कैपेबल होता है अपना वंश के लिए, अपना आगे वंश देने के लिए, अपनी कॉपी बनाने के लिए वो सिंगल पेरेंट्स कैपेबल होता है। देखते हैं हम आगे। Asexual reproduction. In this type of reproduction, formation of new organism produced by single parents. Main बात इसमें ये है, सिंगल पेरेंट न्यू organism देता है, अपना वंश देता है, without formation and fusion of gametes. इस इस प्रोसेस में ना ही गैमेट्स बनते हैं और ना ही फ्यूजन होता है। Asexually produced offspring are identical and exact copy of their parents. जितने भी जीव Asexual reproduction से प्रोड्यूस होते हैं वो डिटो कॉपी रहते हैं अपने पेरेंट्स की, क्योंकि इसमें सिंगल पेरेंट कैपेबल होता है और ना ही गैमेट बनते हैं, तो जो पेरेंट था बिल्कुल कॉपी होगा उसकी। Morphologically and genetically similar individual are called clones.
मॉर्फोलॉजिकली मीन्स देखने में, जेनेटिकली जीन्स है, देखने में और जीन से बिल्कुल कॉपी अपने पेरेंट्स की होते हैं जो इंडिविजुअल, उन्हें कोलोन्स कहते हैं। काफ़ी टाइम क्वेश्चन आता है व्हाट इज़ कोलोन, तो उसका आंसर बस यही है, ये छोटे नंबर में आता है, एक नंबर या दो में। Asexual reproduction most common in single cell organism. बड़े ऑर्गेनिज्म में ये नहीं होता है, सिंगल सेल में होता है। ये ज़्यादातर जो सिंगल एक ही सेल के पूरे ऑर्गेनिज्म होते हैं उसमें ये वाला रिप्रोडक्शन पाया जाता है, such as monerans protist. And in plant and certain animals it absent, it absent higher non vertebrate and vertebrates. Asexual reproduction absent रहता है हायर नॉन वर्टिब्रेट और वर्टिब्रेट में। नॉन वर्टिब्रेट हो गए जिनकी रीढ़ की हड्डी नहीं होती, जैसे कि अर्थवॉर्म वगैरह, हमारी जितनी भी जोक्स आती है वो सब नॉन वर्टिब्रेट में है। वर्टिब्रेट जिनके अंदर रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, Asexual reproduction उनमें अब्सेंट रहता है। अब हम दूसरा पढ़ते हैं कि sexual reproduction क्या है। sexual reproduction ये अपोजिट है Asexual से। In this type of reproduction formation of male and female gametes either by same parent और बाय डिफरेंट पेरेंट। इस प्रोसेस में कह रहे हैं मेल और फीमेल गैमेट ज़रूरी होते हैं, चाहे वो एक पेरेंट्स दे या दो अलग-अलग पेरेंट्स से आए। By different parents of a opposite sex, और ये भी अपोजिट सेक्स के हो, मेल और female. These gametes fuse to form the zygote. ये गैमेट आपस में फ्यूज होकर जाइगोट बनाते हैं और वो जाइगोट डेवलप होकर एक न्यू organism बन जाता है। सिंपल सी बात है, जब दो अलग-अलग गैमेट्स मिलेंगे, एक मेल का फीमेल का, जब दो मिलते हैं तो कॉम्बिनेशन होता है। मान लिया जाए मेल का स्पर्म और ये ओवा हो गया हमारा फीमेल का, जब इनमें फ्यूजन होगा ये एक दूसरे से टकराएंगे तो जो न्यू चीज़ बनेगी वो डिफरेंट होगी इन दोनों से। सिंपल सी बात है, ये अपने पेरेंट्स से डिफरेंट होते हैं। एक बार हम फिर रिवाइज करेंगे। In this type of reproduction formation of male and female gametes either by the same parents और by different parents of the opposite sex. बस हमें अपोजिट सेक्स के टू गैमेट्स चाहिए, एक मेल हो एक फीमेल हो, जब जाके sexual reproduction होता है। अब हमें इससे ये कुछ नहीं, एक पेरेंट्स भी दे सकता है, जैसे कि कुछ प्लांट्स होते हैं फ्लावर में मेल और फीमेल दोनों पार्ट होते हैं, एक ही पैर एक organism ने दोनों गैमेट्स दिए और उसका organism न्यू organism बन गया। एक बार हम इसको पूरे को रिवाइज कर लेते हैं।
Reproduction. It is a biological process in which an organism give rise to young ones similar to itself. Young ones, offspring, हम दोनों में से कुछ भी बोल सकते हैं। ये वो प्रोसेस है जिसमें ऑर्गेनिज्म अपने ऑफस्प्रिंग देता है अपनी ही तरह। Reproduction essential for survival of the earth species on this earth. It ensure the continuity of the species generation after generation. इस प्रोसेस की ही वजह से अर्थ पर एक जनरेशन के बाद दूसरी जनरेशन आती है। Reproduction divided into two parts, asexual and sexual. अब Asexual देखते हैं हम। In this type of reproduction, formation of new organism produced by single parent without formation of fusion of gamete is called asexual reproduction. इसमें हमें गैमेट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती, गैमेट्स नहीं बनते, पेरेंट्स बॉडी ही दो पार्ट में डिवाइड होती है या दो से ज़्यादा में भी हो जाती है parents body, not formation gamete. और गैमेट नहीं होगी तो फ्यूजन भी नहीं होगा। Asexual produce offspring are identical and exact copy of their parents. जो असेक्सुअली इस रिप्रोडक्शन से प्रोड्यूस होते हैं जो जीव, वो बिल्कुल कॉपी होते हैं अपने पेरेंट्स की। Morphologically genetically similar individual are called clone. वो देखने में और जेनेटिकली भी टोटल सिमिलर होते हैं अपने पेरेंट्स के। Asexual reproduction most common in single cell organism. Asexual reproduction बड़ों में नहीं होता, बड़े ऑर्गेनिज्म में नहीं होता है, सिर्फ ये सिंगल सेल में होता है। जैसे कि सिंगल सेल एनिमल्स देख ऑर्गेनिज्म हम देख लेते हैं, monerans, protist and in plant, small plant certain जैसे एल्गी वगैरह। And certain animals it absent higher non vertebrate and vertebrate, दोनों में नहीं होता। Asexual reproduction ना ही वर्टिब्रेट में होता है और ना ही नॉन वर्टिब्रेट। अब हम देख लेते हैं sexual reproduction. Sexual reproduction in this process, in, वो sorry, in this type of reproduction formation of male and female gamete compulsory है। Sexual reproduction में कंपलसरी है, मेल और फीमेल गैमेट की ज़रूरत पड़े ही पड़ेगी, चाहे वो एक पेरेंट्स दे या दो अलग-अलग पेरेंट्स दे। These gamete fuse to and form the zygote. आपस में फ्यूज होके ये एक जाइगोट बनाते हैं और जो जाइगोट डेवलप होता है न्यू ऑर्गेनिज्म में। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अब इसका, और सेकंड ये भी part of sexual and asexual reproduction हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।